स्वागत है आपका हमारे YouTube channel success point में। आज का हमारा टॉपिक है एंशिएंट इंडिया के MCQ, जो आपके एग्ज़ाम आने वाले हैं, जैसे एसएससी के हो गए या जेकेएसएसबी के हो गए, उसके लिए ये वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल रहेगी। तो हम देखते हैं, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है when and where was the first Jain council held. आपको पता है एंशिएंट इंडिया में इंडस वैली सिविलाइजेशन, जैनिज्म, बुद्धिज़्म और डायनेस्टीज जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यही क्वेश्चन है कि कब और कहाँ पे फर्स्ट जैन काउंसिल हुई थी। ऑप्शन है हमारे 200 बीसी पाटलिपुत्र। पाटलिपुत्र पटना को पहले क्या बोलते थे? पाटलिपुत्र, ठीक है। 250 बीसी पावापुरी, 300 बीसी पाटलिपुत्र या फिर 512 वैशाली। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन है, करेक्ट ऑप्शन है थर्ड वाला, ठीक। पहले अब हम जैनिज्म के बारे में देख लेते हैं। जो हमारा जैनिज्म था वो फाउंड किया था ऋषभ नाथ ने, ठीक है, ऋषभ नाथ ने। और इसका जो साइन था, साइन क्या था इसका? एम्बलम बुल, बेल, ऋष, ऋषभ, बुल क्या होते हैं? ऋष की तरह होते हैं। तो ऋषभ नाथ, ठीक है, ऋषभ नाथ ने इसको फाउंड किया था। इसके 24, 24 तीर्थंकर हैं। तीर्थंकर मीन्स कि गुरु हैं, ठीक है। जैसे फर्स्ट गुरु, जैसे आपने सिखिज्म में भी देखा होगा, फर्स्ट सेकंड तेज बहादुर गो, महात्मा वो, ठीक, गुरु गोविंद सिंह जी, ऐसे ही इसके 24 गुरु हैं। जो फर्स्ट हैं वो ऋषभ, ऋषभनाथ हैं, और जो हमारे 24 हैं वो हैं वर्धमान महावीर, ठीक है, वर्धमान महावीर। और इनका साइन है लॉयन, उसका ऋष, ऋष की तरह कौन होता है? बुल, बालू, बुल कोई बालू, बेल, ठीक है। और जो हमारे वर्धमान महावीर जी हैं वो ट्वेंटी फोर्थ गुरु हैं, तीर्थंकर हैं, और इनका साइन है लॉयन, ठीक है। अब हम थोड़ा वर्धमान महावीर की देखते हैं, ये कहाँ पे पैदा हुए थे, ठीक है। ये सिद्धार्था, ठीक है, इनके फादर का नाम है सिद्धार्था, जो जंत्रिका क्ला, क्लान के हेड होते थे, और इनकी मदर का नाम है त्रिशिला, ठीक है, त्रिशिला। ये बिहार में, ठीक है, ये कहाँ पैदा हुए थे? बिहार में। बिहारी बहुत तेज होता है, बिहारी बाबू। बिहार में कुंदल, कुंडल ग्राम, ठीक है, कुंडल ग्राम एक जगह का नाम है वैशाली के पास, वहाँ पे पैदा हुए थे। कहाँ हुए थे? बिहार में पैदा हुए थे जैन। इन्होंने शादी की थी यशोदा से, यशोदा, यश प्राप्त किया है तो यशोदा से शादी की होगी, ठीक है। यशोदा इनकी बेटी थी प्रिया। फिर तीस साल में, ठीक है, तीस साल में ये चले गए, इन्होंने घर-बार छोड़ दिया, ठीक। फिर बाद में इन्होंने गौशाला, जिसको हम आजीविका बोलते हैं, फिर इन्होंने 42 की एज में कबीला, जो बोलते हैं ना परफेक्ट नॉलेज, आपने देखा होगा महात्मा बुद्ध ऐसे मेडिटेशन करते रहते हैं, ऐसे जैनिज्म ने कब परफेक्ट नॉलेज अचीव किया? परफेक्ट नॉलेज को वो क्या बोलते हैं? कबीला। कबीला कब अचीव किया? 42 की एज में। और कहाँ पे, ठीक है, कहाँ पे किया इन्होंने अचीव? साल ट्री के नीचे, ये भी पेड़ के नीचे बैठे हुए थे, जिम्बी का ग्रामा, ठीक है, वहाँ नदी भी बहती थी एक, उसका नाम था रिजू पालिका, ठीक है, रिजू पालिका। और इन्होंने अपना, इनके बहुत नाम थे, ठीक है, इनके नाम भी अलग अलग, जैसे जीना, जिसको हम जितेंद्र बोलते हैं, जो अपने सेंस को कॉन्कर करें, ठीक। और एक था कविलन, परफेक्ट लर्न, जिसको सीखने की पूरी परफेक्ट शक्ति हो। एक था निर्ग्रंथास, फ्री फ्रॉम ऑल बॉन्ड, सारी बॉन्डों से मुक्त हो, ठीक, फ्री फ्रॉम ऑल बॉन्ड। और इनके फॉलोअर को हम क्या बोलते हैं? जैना, ठीक है, फॉलोअर को क्या बोलते हैं? निर्ग्रंथ भी बोलते हैं और उसके बाद जैनास भी बोलते हैं, ठीक है, जैनास भी बोलते हैं। अब इन्होंने क्या सिखाया हमें? ये जो हमारे वेद कुरान वेदा थे उनको प्रॉपरली रिजेक्ट करते थे, मतलब भगवान में ये यकीन ही नहीं रखते थे, ठीक है, बोलते वेद श्वेद कुछ नहीं होते, भगवान कुछ नहीं होता। ये बोलते थे कि कोई भी चीज़ है, एवरी ऑब्जेक्ट, उसमें क्या होती है? आत्मा होती है, ठीक है, सोल होती है, ठीक है, उसमें क्या होती है? सोल होती है। भगवान नहीं होते, लेकिन कोई भी पत्थर हो या पत्ता हो, नॉन लिविंग लिविंग कुछ भी हो, मतलब वो बोलते थे हर एक चीज़ में क्या होती है? सोल होती है, ठीक। ये बोलते थे हमें इक्वालिटी को अपनाना चाहिए और हमें अपने कर्म पे, जो हम कर्म करते हैं ना, उस पे यकीन करना चाहिए, ठीक है, वो, वो उस पे बिलीव करना चाहिए। जैसे हमारे कर्म होंगे वैसे ही हमारा रिजल्ट होगा आगे, ठीक। और इनकी कुछ फिलॉसफी थी जैसे अनिवेकंतवा, ठीक है, हमारा ये क्वेश्चन था, फर्स्ट यही था कि फर्स्ट जैन काउंसिल कहाँ हुई? पाटलिपुत्र, ठीक है, जो पटना में पड़ता है, बिहार में पड़ता है। और सेकंड हुई बलावी, ये बहुत बार पूछते हैं फर्स्ट कहाँ हुई, दो ही हुई थी इनकी, ठीक है, दो ही काउंसिल। नेक्स्ट क्वेश्चन है which was the last battle of Ashoka? Malaya, Kalinga, Cochin. आपने एसआई का एग्जाम दिया होगा, उन्होंने पूछा है कलिंगा कहाँ पे पड़ता है, ठीक है, तो ये उड़ीसा में पड़ता है। और ये कलिंगा की बार ही अशोका की लास्ट बार थी। ये ऐसी बार थी कि इसके बाद जो अशोका थे उन्होंने लड़ाई को तो गिव अप ही कर दिया, इतना खून बहा था कि उन्होंने लड़ाई को गिव अप ही कर दिया, ठीक। उसके बाद ये बुद्धिज़्म में कन्वर्ट हो गए।
कौन? अशोका, अशोक, ठीक है, अशोका, ठीक है। अब हम देखते हैं last battle of Ashoka was Kalinga. Battle of Kalinga कहाँ हुई थी? उड़ीसा में हुई थी, ठीक है। कलिंगा कहाँ पड़ती है? उड़ीसा में। किस किस के बीच में? मौर्य एम्पायर अशोका। फर्स्ट कौन थे मौर्य एम्पायर को? चंद्रगुप्त मौर्य, सेकंड बिंदुसारा और थर्ड थे हमारे अशोका, ठीक। और स्टेट ऑफ कलिंगा के बीच में हुई थी। ये किस में लिखा हुआ है? ये जो रॉक एडिक्ट है थर्टीन, थर्टीन नंबर है, उसमें लिखा हुआ। फिर उसमें कलिंग अशोका ने मतलब सब कुछ त्याग कर दिया था, गिव अप कर दिया था इसके बाद, और बुद्धिज़्म को अपना। जो अशोका है वो थर्ड किंग है मौर्य एम्पायर का। फर्स्ट कौन है? चंद्रगुप्त मौर्य, जिन्होंने मौर्य एम्पायर को फाउंड किया हुआ है। सेकंड बिंदुसारा है और थर्ड है हमारे अशोका, ठीक है। इन्होंने धमा कंसेप्ट मतलब सोशल कंडक्ट, ठीक है, पीस ऑफ माइंड, उसको कंडक्ट किया, प्रमोशन किया बुद्धिज़्म को। हमारे कश्मीर में भी बुद्धिज़्म को किसने प्रमोट किया हुआ है? अशोका ने, द ग्रेट अशोका ने कश्मीर में भी बुद्धिज़्म को प्रमोट किया हुआ है। और अशोका को हम चंदा अशोका भी बोलते हैं, ठीक है, चंद अशोका। अब है what do we call the golden age of India art. India art में हम गोल्डन एज किसको बोलते हैं? Pre historic, Gupta age, Mughal era या फिर मॉडर्न ईरा। ये हम बोलते हैं गुप्ता एज को, जिसे गोल्डन एज ऑफ आर्ट और जिसे गुप्ता एज, ठीक है। प्री हिस्टोरिक टाइम तो आपको पता है, जिसमें एंशियंट वेदा वगैरह, ऋग्वेदा वगैरह आते हैं, इंडस वैली सिविलाइजेशन आती है। मुगल एरा जिसमें पहले सबसे पहले बाबर आया, ठीक है, उसने बैटल ऑफ पानीपत लड़ी, ठीक, बैटल ऑफ चौसा लड़ी, बैटल ऑफ चंदारी लड़ी, उसके बाद उसका बेटा हुमायूं, उसके बाद उसका बेटा अकबर, फिर जहांगीर, फिर शाहजहां, फिर औरंगजेब, फिर भी आए और कुछ मुगल्स, ठीक है, ठीक है। फिर उसके बाद ईस्ट इंडिया कंपनी इस्टेब्लिशमेंट हो गई, फिर हमारी बैटल ऑफ प्लासी, ठीक है, फिर उसके बाद 1857 का रिवॉल्ट, फिर आगे आगे मतलब कांग्रेस इस्टेब्लिशमेंट हो गया, फिर मॉडर्न इंडिया आ जाती है, ठीक है, यही मॉडर्न इंडिया आती है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है Gupta age. Gupta age is ancient India is called the golden age. क्यों बोलते हैं इसको? क्योंकि बहुत से साइंस, लिटरेरी आर्ट अचीवमेंट, ठीक है, इसी टाइम में हुआ था। वो क्लासिकल आर्ट भी इसमें पीक में था, ठीक है, पीक में था ये क्लासिकल आर्ट में। तीन प्राइमरी स्कूल भी थे गुप्ता के, जैसे मथुरा, सारनाथ, नालंदा स्कूल, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। को ऐसे पूछते हैं कि ये स्कूल किसके टाइम पीरियड में थे? गुप्ता पीरियड के टाइम पीरियड में थे। कौन से? मथुरा, सारनाथ, नालंदा, ठीक है। गुप्ता पीरियड के बारे में देख लेते हैं थोड़ा। जो गुप्ता पीरियड था, एज ऑफ गुप्ता, ये फाउंड किया था वेरी इंपॉर्टेंट श्री गुप्ता ने, श्री गुप्ता। उसके बाद कुछ रूलर आते जैसे चंद्रगुप्त फर्स्ट, चंद्रगुप्त, समुद्रगुप्त, और उसके बाद चंद्रगुप्त सेकंड, कुमार गुप्त, ठीक है, इन्होंने नालंदा यूनिवर्सिटी को फाउंड किया। वेरी इंपॉर्टेंट, नालंदा यूनिवर्सिटी को किसने फाउंड किया? बिहार में है ये, कुमार गुप्त ने। जो बेचारे कुंवारे होते हैं वही पढ़ते हैं यूनिवर्सिटी में, मैक्सिमम वही सारे जाते हैं, पर ऐसे मैं ऐसे ट्रिक बता रही हूँ लर्न करने के लिए, कुंवारे होते हैं वही जो मैक्सिमम पढ़ते हैं, ठीक है। तो इन्होंने यूनिवर्सिटी फाउंड की थी, नालंदा यूनिवर्सिटी, जो सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है, ठीक है। स्कंद गुप्ता आता है, ठीक। और समुद्र गुप्ता को हम क्या बोलते हैं? Napoleon of India, very important, Napoleon of India, ठीक है। किसको हम बोलते हैं? समुद्र गुप्ता। इसके बारे में हमें कहाँ से पता चलता है? पिलर ऑफ इलाहाबाद, जिसको हम प्रयागराज बोलते हैं अभी, ठीक। और उसके बाद चंद्रगुप्त सेकंड, चंद्रगुप्त सेकंड आता है, ठीक है। फिर उसके बाद हमारे कुमार गुप्त और स्कंद गुप्त, इनके टाइम पीरियड में जो वुमेन की पोजीशन थी वो बहुत ही डिक्लाइन थी, ठीक है, बहुत ही डिक्लाइन थी। इसमें जो सती प्रथा था वो प्रैक्टिस किया जाता था। ऐसे पूछ सकते हैं कि एंशियंट टाइम में किसके पीरियड में, ठीक है, सती प्रथा को प्रैक्टिस किया जाता था, तो गुप्ता पीरियड में, ठीक है, गुप्ता पीरियड में। और पॉलीगैमी, ठीक है, पॉलीगैमी भी प्रैक्टिस किया जाता था। और इसकी जो इकोनॉमी थी, जो खिला, ठीक है, ये भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा हुआ है एग्जाम में, ऐसे बोल देंगे या मैच द फॉलोइंग दे देंगे आपको कि मैच करो। खिला, खिला वो लैंड, आपको बोलते हैं ना ऐसे डोगरी में बोलते हैं कि हाँ खिली लैंड, खिली ज़मीन पे दी, मतलब वेस्ट लैंड, ठीक है। क्षेत्र भूमि, क्षेत्र भूमि बोलते हैं ना, ये कितने सही खेतर हैं यार, है ना, क्षेत्र भूमि जो कल्टीवेटेड भूमि होती है। और वास्तु भूमि, वास्तु बोलते हैं हाँ ये हमारे नज़दीक ही, हमारे कन्ने लग रही यार ये ज़मीन। वास्तु मतलब हैबिचुअल, हैबिचुअल लैंड। चारगाह, चारगाह तो आपको पता ही है, नाम से पता चल रहा है, पैस्चर। और अपराथा भूमि, अपार था ओ पार, जेह्ड़ी ओ पार जमीन लभदी ना वो जंगल है, फॉरेस्ट लैंड, ठीक है, उसको हम बोलेंगे फॉरेस्ट लैंड। ऐसे पूछ सकते हैं, खिला को वेस्ट लैंड, खिला वेस्ट लैंड, क्षत्रिय कल्टीवेटेड, वास्तु हैबिचुअल, चारगाह मैदान हो गए जो, और अपारहता भूमि फॉरेस्ट लैंड, ठीक है। और जो लैंड को रिकॉर्ड करता था उसको हम बोलते हैं गुप्ता पीरियड में पुश्तापला, ठीक है। पुच्छा उसी यार, पुच्छा उसी, पुश्तापला तू, मतलब पूछो उसको, सभी को पूछो कितनी कितनी लैंड है, ठीक है। तो यही बंदा था जो लैंड का रिकॉर्ड को ऑफिसर था, ये जो इंचार्ज था ऑल लैंड ट्रांजैक्शंस। पुछता बोला किन्नी किन्नी लैंड उसने ट्रांजैक्शन की, ठीक है।
बोलते हैं कि गुप्ता गुप्ता की आर्ट को, जो गुप्ता पीरियड में आर्ट थी उसको हम golden age of ancient India बोलते हैं। तो देखते हैं हम समुद्रगुप्त, समुद्रगुप्त जिसको हम नेपोलियन ऑफ इंडिया बोलते हैं, उन्होंने प्लेइंग वीणा, वो वीणा बजाते थे और कॉइन में वो शो किया हुआ है, ठीक है। जो चंद्रगुप्त थे उन्होंने भी नौ ग्रह, जैसे नौ नवग्रह रखे हुए थे, नवरत्न रखे हुए थे उसने अकबर ने, ऐसे चंद्रगुप्त सेकंड ने ये पूछ सकते हैं कि एंशियंट टाइम में, एंशियंट टाइम में किसके नाइन स्कॉलर थे, ठीक है, नाइन स्कॉलर किसके टाइम पीरियड थे, वेरी इंपॉर्टेंट चंद्रगुप्त सेकंड। कौन कौन थे स्कॉलर? कालिदास, अमार सीमा, दानावंतरी, बराहिमरा, गाटाकर्मा, खसापरंक, बिलाबट, शांकु, ठीक है, अपने अजीब अजीब से नाम है इनके, ठीक है। और इसके टाइम में फर्स्ट टाइम में हमें हिंदू की, हिंदू भगवान की मूर्तियाँ भी दिखी, ठीक है, हिंदू भगवान की इमेजें दिखी, किसकी? विष्णु की, शिवा की और कुछ और भी गॉड्स थे और कुछ पेंटिंग्स भी, जैसे मध्य प्रदेश में, ठीक है, मध्य प्रदेश में दिखी, बुद्धिस्ट आर्ट दिखी मैक्सिमम हमें यहाँ पे, गंधारा स्कूल था, ठीक है, मथुरा स्कूल और नालंदा यूनिवर्सिटी थी, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा इंडस वैली सिविलाइजेशन से है। इन्होंने पूछा हुआ है Harappan site are fire fire altar found, ठीक है, जो फायर अल्टर मतलब हवन कुंड कहाँ पे मिले थे। इनका क्वेश्चन है कि जो इंडस वैली सिविलाइजेशन थी, जिसको हम हड़प्पा साइट भी बोलते हैं, Harappa site are fire altar मतलब हड़प्पा साइट में फायर अल्टर कहाँ मिले थे, ये क्वेश्चन है हमारा। फर्स्ट ऑप्शन है कालीबंगन, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, ठीक है, और उसके बाद राखी गढ़ी। ये हमें मिले थे कहाँ पे? कालीबंगन। ये कहाँ है? राजस्थान में। आपको आपने अगर हिस्ट्री पढ़ी होगी तो आपको पता है कि राजस्थान में जो राजपूतों का ओरिजिन हुआ था, बोलते हैं हवन कुंड, वहाँ पे बड़े हवन शवन करवाते थे, उसमें से ऐसे देवता निकला एक, ऐसे ऐसे मतलब राजपूतों का, मतलब ऐसे एंशियंट टाइम की स्टोरी है। तो हमें कहाँ से मिलती है जो हवन कुंड होते हैं, वो कहाँ से मिलते हैं? कालीबंगन। कालीबंगन कहाँ है? राजस्थान में पड़ता है। और जो हड़प्पा है ये पाकिस्तान में पड़ता है अभी रिसेंटली टाइम, और जो मोहनजोदारो है ये भी पाकिस्तान में, और जो राखीगढ़ी है वो दिल्ली में, ठीक है, ऐसे है ना। तो यहाँ पे पड़ता है हड़प्पा पाकिस्तान में, और यहाँ पे मोहनजोदारो, कालीबंगा यहाँ राजस्थान में, और उसके बाद राखीगढ़ी दिल्ली वाली साइड, लोथल, ठीक है, ये यहाँ यहाँ पड़ते हैं, लोथल गुजरात। जो मोहनजोदारो है उसका नाम क्या है? मोहनजोदारो मतलब mound of dead dead man, ठीक है, वो जो ऐसे डेड बॉडी होती है ना, माउंड होते हैं, उसको हम बोलते हैं, ठीक है। एंड ये कहाँ पड़ता है? सिंध पाकिस्तान में। और जो पाकिस्तान हड़प्पा है, हड़प्पा कहाँ पड़ता है? रावी रिवर के किनारे, ठीक है। हड़प्पा कहाँ पड़ता है? रावी रिवर के किनारे।
ठीक है, उसके बाद और यहाँ पे बहुत सी साइट्स लोकेटेड जैसे सेमी एरिड लैंड, इरिगेशंस, एग्रीकल्चर। जो राखी गढ़ी है वो लार्जेस्ट साइट है, हड़प्पा की लार्जेस्ट साइट कौन सी है? राखी गढ़ी। और लार्जेस्ट सिटी कौन सी है? मोहनजोदारो। ठीक है, लार्जेस्ट साइट राखी गढ़ी, ठीक है, राखी की गढ़ी साइट, लार्जेस्ट साइट और लार्जेस्ट सिटी मोहनजोदारो। ठीक, इंडस वैली की सिटी हमने देखी कुछ कुछ, और कुछ थी हमारी जैसे धोलावीरा, वेरी इंपॉर्टेंट, ये अभी आपको पता है कि हमारी हेरिटेज साइट में भी इंक्लूड की है 2021 में, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो ये हमारी इंडस वैली सिविलाइजेशन की भी साइट आती है, कहाँ आती है? गुजरात में आती है, लूनी रिवर के पास। और यहाँ पे हमें वाटर इरिगेशन प्रोसेस, पानी वगैरह वो मिला था। हड़प्पा सिटी में, हड़प्पा साइट्स में, इंडस वैली सिविलाइजेशन में टाउन प्लानिंग कैसी होती थी? अंडरग्राउंड ड्रेनेज सिस्टम था, द ग्रेट बाथ, ठीक है, ऐसे पूछ सकते हैं द ग्रेट बाथ, जैसे स्विमिंग पूल होते हैं ना, तो वो सबसे बड़े कहाँ पे थे? मोहनजोदारो में। ठीक, कहाँ था? मोहनजोदारो में। द ग्रैनरी, ग्रैनरी मतलब कि बड़े बड़े जैसे गोदाम होते हैं, ठीक है, द ग्रैनरी ये कहाँ था? हड़प्पा में था। वेरी इंपॉर्टेंट, ये हड़प्पा में था। और जो ग्रेट बाथ स्विमिंग पूल था सबसे बड़ा, वो कहाँ था? वो था मोहनजोदारो में। और उसके बाद एग्रीकल्चर कैसा, एग्रीकल्चर कैसा था यहाँ पे? यहाँ पे फर्स्ट टाइम जो खेत जोतना, ठीक है, खेत जोतना वर्ल्ड में, वर्ल्ड में फर्स्ट टाइम जो खेत जोतने का प्रोसीजर हमें कहाँ दिखा? कालीबंगन। कालीबंगन कहाँ? राजस्थान में। वेरी इंपॉर्टेंट, कालीबंगन कहाँ है? राजस्थान में। इस टाइम में आयरन नहीं जानते लोग, आयरन को नहीं जानते, लोहे को नहीं जानते थे। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा, ये बेदा के टाइम में आया था, ठीक है, ये बेदा के टाइम में आया था। आयरन, लोहे को लोग नहीं जानते थे। स्टोन के, जो स्टोन के हथियार होते थे, पत्थर से बने हथियार होते थे, लकड़ी से बने हथियार होते थे, उसी से यूज़ करते थे हर चीज़। और जो कैनल सिस्टम था वो भी नहीं था इसके टाइम में, ठीक है, कैनल सिस्टम भी नहीं था, नहरें शहरें भी नहीं थी इसके टाइम में, ठीक है। और जो क्रॉप्स, कौन कौन सी फसलें उगाते थे लोग? Wheat, barley, date, pea, sesame, mustard, millet, ragi, bajra, jowar, ठीक। शुगर केन, शुगर केन भी नहीं थी इस टाइम में, ये पूछ सकते जो नहीं था ना वो ही पूछेंगे ज़्यादातर। शुगर केन नहीं थी, गन्ना नहीं था, लोहा नहीं था, ठीक है। और फर्स्ट टाइम कॉटन को प्रोड्यूस किया था इसके टाइम। फर्स्ट टाइम क्या, फर्स्ट टाइम हमें खेत जोतना दिखे थे कहाँ? कालीबंगन में। वर्ल्ड में फर्स्ट टाइम कहाँ? वेरी इंपॉर्टेंट, देखो कितना इंपॉर्टेंट है, पूरे देश में सबसे पहले खेत जो जोतते हैं वो कहाँ दिखे थे? कालीबंगन, राजस्थान में।
और उसके बाद सबसे पहले कॉटन कहाँ प्रोड्यूस की थी? वर्ल्ड में। वर्ल्ड में they are first to produce cotton in the world. कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कॉटन सबसे पहले यहाँ पे प्रोड्यूस की थी, कहाँ पे? यहाँ पे, ठीक है, मोहनजोदारो में। मोहनजोदारो में वर्ल्ड में फर्स्ट टाइम कॉटन प्रोड्यूस की थी, वुलन कॉटन थी, ठीक है, वुलन कॉटन थी, वो प्रोड्यूस की थी, ठीक है, वो प्रोड्यूस की थी। ट्रेड कैसा था इस टाइम में? जो ट्रेड था वो बार्टर सिस्टम था। बार्टर मतलब कि दाल लो तो चावल लो, कॉइन शॉइन नहीं होते थे, ठीक है। ठीक है यार, तू पाँच एक पतीली मेरे से दाल लेना ना, मेरे को एक पतीली चावल दे देना, मतलब एक्सचेंज करते थे, कॉइन नहीं होते थे इस टाइम में। और बाहर भी एक्सपोर्ट होता था, ये नहीं था कि बाहर नहीं चीज़ें बेची जाती थी। बाहर क्या क्या एक्सपोर्ट करते थे? कॉटन की चीज़ें, टेराकोटा फिगर, छोटे छोटे जैसे छोटे छोटे नहीं होती है मूर्ति वो, पोइट्री, ठीक है, वो बाहर भेजते थे। उसके बाद आर्ट एंड कल्चर कैसा था यहाँ पे? आर्ट, ज्वेलरी वगैरह गोल्ड की थी, सिल्वर की थी, ठीक है, कॉटन फैब्रिक था, वुलन थे, पोइट्री थी, वो मटके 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 बने हुए थे, उस पर ह्यूमन की फिगर, प्लांट की स्केच बना हुआ था। और ये सील वेरी इंपॉर्टेंट सील ऐसी होती थी जैसे हमारे गले में कोई तावीज़ डालता है। ये सील किससे बनी थी? ये बनी थी सिटियाइट से, ठीक है। सिटियाइट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये के एस के एग्जाम में पूछा हुआ था। सील किससे बनी हुई थी? सिटियाइट से बनी हुई थी, ठीक। और इसके ऊपर पिक्चर किस किस की थी? एक तो वन हॉर्न राइनो, ठीक है, एक सींग वाला बुल था, buffalo, tiger, rhino, goat, elephant, ठीक है, ये सील के ऊपर पिक्चर दिखती थी, ठीक। इंपॉर्टेंट सील हमें कहाँ मिलती है? पशुपति सील। पशुपति सील हमें मोहनजोदारो में मिलती है, यूनिकॉर्न सील मिलती है, ठीक है। और हमें ब्रोंज एज की ब्रोंज मेटल, इस टाइम कौन सा मेटल मिला था? ब्रोंज, आयरन नहीं मिला था, आयरन वेदा के टाइम में मिला था, ठीक है। डांसिंग गर्ल, बोर्न ब्रनो ब्रोंज इमेज मिली है हमें लड़की की, ठीक है, डांसिंग गर्ल ये बहुत बार पूछते हैं। और स्टोन इमेज मिली है हमें किसकी? ब्रेड, मतलब बड़े बड़े दाढ़ी वाले, दाढ़ी वाले इंसान। और ब्रोंज तांबे की लड़की, लड़की डांस करते हुए कहाँ मिली है? मोहनजोदारो में। मतलब मोह, मोह गई। आजकल दाढ़ी का ऐसे भी बड़ा फेमस है तो मोह लेते हैं, और डांसिंग गर्ल लड़कियां डांस करके मोह लेती हैं, तो कहाँ मिली दोनों? मोहनजोदारो में। ऐसे ही बोल सकते हैं डांसिंग गर्ल किससे बनी थी? तांबे से, ब्रोंज से बनी थी। और जो दाढ़ी वाला आदमी था वो पत्थर स्ट्रांग होता है, है ना, तो स्टोन से बना था वो, ठीक है। इसके टाइम में भगवान भी थे, मदर गॉडेस थी, पशुपति महादेव थे, ठीक है। और इनकी साइट्स के अदर नेम भी हैं, जैसे हड़प्पा का ग्रे गेटवे सिटी, मोहनजोदारो का माउंट ऑफ डीड, कालीबंगा का ब्लैक बंगाल, चन्नोदारो चन्न की तरह लिपस्टिक वगैरह मिली थी वहाँ पे, मेकअप का सामान। लोथल बहुत इंपॉर्टेंट है, गुजरात में पड़ता है ये फर्स्ट डॉकयार्ड, यहाँ से सामान, समुद्री सामान बाहर बेचा जाता था। तो Manchester of Indus valley civilisation very very important. और जो धोलावीरी है वो 2021 में, ये न्यूज़ का क्वेश्चन है, 2021 में धोलावीरी को हेरिटेज साइट में कन्वर्ट किया, ठीक है। तो हमें यहाँ पे वाटर रिजर्वर मिलता है, ये बहुत बार अभी क्वेश्चन में पूछ रहे हैं, ऐसे ऐसे कि आपने प्रीवियस ईयर के एग्जाम देखे होंगे तो बहुत बार वाटर रिजर्व हमें वहाँ पे मिला हुआ है, यूनिक वाटर सिस्टम मिला हुआ है, डैम मिले हुए हैं, ठीक है, रॉक कट आर्किटेक्ट मिला हुआ है। और सबसे बड़ी साइट कौन सी है? राखी गढ़ी। कहाँ आती है? राजस्थान में, राखी गढ़ी, ठीक है, राखी गढ़ी, राखी की डोर इतनी मजबूत होती है। तो सबसे बड़ी साइट कौन सी है? आ, हमारी सबसे बड़ी लार्जेस्ट साइट है हमारी इंडस वैली की राखी गढ़ी, राजस्थान में आती है। और सिटी कौन सी है? मोहनजोदारो। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which one of the following river in India was not crossed by Alexander and his army? मतलब कौन सी ऐसी रिवर थी इंडिया की जो अलेक्जेंडर और उसकी आर्मी ने क्रॉस नहीं की थी? हाइफेसिस, एक्सेसिस, हेरोडोटस, ठीक है, और उसके बाद हेडोफेसिस। तो ये थी हमारी ऑप्शन वन, ठीक है, हेडोफेसिस में तो उस पर लड़ाई हुई थी, ठीक है, तो option one is correct, Hyphasis. इसकी एक्सप्लेनेशन, जो हाइफेसिस रिवर है ये ब्यास रिवर, ठीक है, किसको बोलते हैं हम? ब्यास रिवर, पंजाब स्टेट में आती है और एंशियंट टाइम में इसका नाम था बिपाशा, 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 और ग्रीक, ग्रीक नेम है इसका हाइफेसिस। कौन सी river? Beas river, Punjab state में फ्लो करती है, एंशियंट टाइम बिपाशा और हाइफेसिस, बिपाशा हाईफाई है, ठीक है। इसको नहीं आ, पास किया था किसने? अलेक्जेंडर और उसकी आर्मी ने, ठीक है। ये रिवर कहाँ से निकलती है? हिमालय से निकल, मतलब हिमाचल प्रदेश से निकलती है और कहाँ बहती है? सतलुज रिवर की ये ट्राइब्यूटरी है और इंडिया स्टेट पंजाब में बहती है, ठीक है, ठीक है। जो बैटल ऑफ हाइफेसिस है, हाइफेसिस मतलब ब्यास रिवर, ये बैटल किस किस के बीच में हुई थी? आर्मी ऑफ अलेक्जेंडर और किंग पोरस, ठीक है, किंग पोरस जीत गए थे और इन्होंने ये क्रॉस नहीं किया था, इस रिवर को क्रॉस नहीं किया। Who was the court poet of a Samudragupta? Samudragupta के कोर्ट पोइट कौन है? बाणभट्ट, हरिसेना, चंद भारती, ये समुद्रगुप्त कौन है? नेपोलियन ऑफ, तो इसके वो जो कोर्ट पोइट है वो कौन है? हरिसेना, ठीक है, हरिसेना।
Napoleon of Samudragupta, Allahabad pillar, ठीक है, जो इलाहाबाद पिलर है उस पर इसके बारे में दिया हुआ है, ठीक है, उसके उसमें दिया हुआ है इसके। समुद्रगुप्त एक बहुत अच्छे पोइट भी थे, स्कॉलर भी थे, वीणा बजाते थे, म्यूजिक में भी इंटरेस्ट रखते थे, चंद्रगुप्त वन के बेटे थे ये, ठीक है। नेपोलियन ऑफ इंडिया टाइटल किसने दिया है इसको? इनको बी ए स्मिथ ने, ठीक है, बी ए स्मिथ ने दिया हुआ, very important. Napoleon of India हम किसको बोलते हैं? समुद्रगुप्त को बोलते हैं, जो गुप्ता पीरियड से बिलोंग करते थे। गुप्ता पीरियड कौन सा है? जो गोल्डन, गोल्डन एज है आर्ट की, ठीक है, गोल्डन एज है आर्ट की। और किसने दिया था Napoleon of India? B A Smith ने। किसको? बाणभट्ट कौन है? बाणभट्ट जो हैं वो हर्षवर्धना, हर्षवर्धना के कोर्ट पोइट हैं। और उसके बाद पृथ्वीराज चुरा, पृथ्वीराज चौहान के कौन है पोइट? चंद्र बारदरी, ठीक है, चंद्र बारदरी। और उसके बाद बहावभूति, बहाबाभूति, बहाभूति यशोवर्मन, ठीक है, जो कन्नौज के राजा थे उनके कोर्ट पोइट, कोर्ट पोइट हैं। लेकिन समुद्रगुप्त के कौन है? हरिसेना, ठीक है, हरिसेना। ये भी क्वेश्चन पूछते हैं एग्जाम में, बहुत इंपॉर्टेंट। कौन सा वेद है जो सबसे एंशियंट वेद है, मतलब सबसे पुराना है? कौन सा है? ऋग्वेद। कितने वेद हैं? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, ठीक है, सबसे पुराना ऋग्वेद, ओल्डेस्ट वेद ऋग्वेद। बहुत वेरी, आपने बोला मैम सिर्फ बोलती है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ओल्डेस्ट ऐसे ही पूछ सकते हैं, ओल्डेस्ट वेद ऋग्वेद। इसमें कलेक्शन है हाइम की, हाइम आ जो गाने होते हैं ना वो। Early Veda work as scarce knowledge Aryan, Rigveda contain basis India system caste, ठीक है। उसके बाद हमारे आते हैं जैसे ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, ठीक। जो ऋग्वेद है वो क्षत्रिय, क्षत्रिय तांडव, सामवेद, यजुर्वेद और उसके बाद अथर्ववेद आते हैं हमारे। चार वेद हैं, सबसे पुराना है। फर्स्ट तीर्थंकर मतलब फर्स्ट गुरु जैनिज्म का कौन था? अरिष्टनेमि, परशवांत, अजिंत, ऋषभ देवा। ये हमने पढ़ा। फर्स्ट कौन है? ऋषभ देवा, ठीक है। फर्स्ट है हमारे कौन? ऋषभ देवा। इसका साइन है बुल, ऋष बुल, ठीक है। और ट्वेंटी सेकंड कौन है? अजीनाथ, अजीतनाथ। ट्वेंटी थर्ड पारसनाथ और ट्वेंटी सेकंड अरिष्टनेमि और ट्वेंटी फोर वर्धमान महावीर, ठीक है। जो कप्पलवर मतलब कप्पलवरिल हमें कहाँ मिलते हैं? मोहनजोदारो, हड़प्पा या फिर चन्नोदर, चन्नोदादो, लोथल। तो ये हमें लोथल में मिलते हैं। लोथल कहाँ है? गुजरात में है, ठीक है। और जो मोहनजोदारो है वो सबसे बड़ी सिटी है, यहाँ पे हमें ग्रेट बाथ, ठीक है, ग्रेट बाथ मिला हुआ है। हड़प्पा जो है वो भी पाकिस्तान में पड़ता है और यहाँ पे हमें सबसे बड़े ग्रैनरी मिली हुई है, ठीक है। और चन्नोदारो ये गुजरात में है, यहाँ पे हमें मेकअप का सामान मिला हुआ है। जो कलिंगा के राजा थे खारवेला, वो कौन सी डायनेस्टी से बिलोंग करते थे? कलिंगा वॉर किस किस किसके बीच में हुई थी? खारवेला और किसके बीच में? अशोका के बीच में, ठीक है। कलिंगा कहाँ है? उड़ीसा में है। Haryanka dynasty, Rath Bhojak dynasty, Mahamegha dynasty. First option is correct. Kharavela जो कलिंगा के राजा थे वो महामेघा वाहना डायनेस्टी से बिलोंग करते थे। अब है त्रिरत्ना। त्रिरत्ना बुद्धिज्म का क्या मतलब है? त्रिपिटका, बुद्धा धम्मा संघा और सत्य अहिंसा करुणा और उसके बाद शील समदा संघा। इसका करेक्ट ऑप्शन है हमारा बुद्धा धम्मा संघा, ठीक है। ऑप्शन सेकंड इज जो हमारे महात्मा बुद्ध थे वो सिद्धार्था गौतमा के घर पैदा हुए। उनकी मदर का नाम था महामाया, लेकिन उनकी डेथ हो गई। फिर उनकी मासी ने उनको पाला जिसका नाम था गौतमी, वेरी इंपॉर्टेंट। इनका जन्म 563 बीसी लुम्बिनी नेपाल में, जैन का वर्धमान महावीर का जन्म हुआ था बिहार में, इनका हुआ था नेपाल में। जब इन्होंने निर्वाणा अटेन किया, कहाँ अटेन किया? पीपल ट्री बोध गया, ठीक है। आप बोध गया कितनी फेमस जगह और कितनी ज़्यादा बुद्धिज़्म आजकल स्प्रेड हुआ है, ठीक है, मेडिटेशन। तो ये पूछ सकते हैं कि निर्वाणा कहाँ मिला? बोध गया में। इसको हम बोलते हैं इनलाइटमेंट ऑफ वन। फर्स्ट इन्होंने अपना लेक्चर सरमन कहाँ दिया? सारनाथ बिहार में, ठीक है। ये यहाँ पे सारनाथ बिहार में, ठीक, जिसको हम बोलते हैं धर्म चक्र पर्वत है। जैसे आपको कोई गाइडलाइन करें तो आपका तो चक्कर ही पूरी लाइफ ही चेंज हो जाएगी ना, आप अगर उनकी मोटिवेशन सुन के चलोगे। और इनकी डेथ कहाँ हुई थी? यूपी में, वेरी इंपॉर्टेंट। खुशी नगर यूपी में। नगर तो खुशी का था, माहौल तो खुशी का था, लेकिन गम में तब्दील हो गया जब महात्मा बुद्ध की डेथ हुई। कब हुई? अस्सी की एज में। पैदा कहाँ हुए? लुम्बिनी नेपाल में पैदा हुए। और इनको इनलाइटमेंट ज्ञान की कहाँ प्राप्ति हुई, कब प्राप्ति हुई? बोध गया, ठीक है। तब इसको हम बोलते हैं बुद्धा। बुद्धा जब इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। और इन्होंने अपना फर्स्ट लेक्चर, फर्स्ट सरमन कहाँ पे डिलीवर किया? सारनाथ बिहार में, वेरी इंपॉर्टेंट, जिसको हम धर्म चक्र प्रवर्तन वीर बोलते हैं।
इनके नोबल ट्रुथ क्या है बुद्धा के? वो बोलता है पूरा देश, पूरा शहर, पूरी दुनिया दुखों से भरी हुई है। कैसे? इसको तो बाहर निकाला नहीं, जब ये बाहर गए इन्होंने एक बीमार आदमी देखा, अच्छा हमने भी ऐसे होना है, बुढ़ा देखा, मृत देखा, फिर उसके बाद उनको दुनिया का बोलता पूरे संसार दुखों का कारण, लेकिन हमारे दुख का क्या कारण है? Desire. If desire conquer can be nirvana can be achieve, free from cycle of a birth death. ठीक है, इन्होंने आठ पाथ, जिसको हम अष्टांगिका मार्ग भी बोलते हैं, क्या है? राइट अंडरस्टैंडिंग, हर चीज़ को समझो, डिटर्मिनेशन करो, स्पीच करो, एक्शन करो, लिवलीहुड करो, एक्सरसाइज करो, माइंडफुलनेस करो, मेडिटेशन करो। आठ फोल्ड पाथ, मतलब ये पाथ दिए, इसको फॉलो करो, फिर आप मोह माया के चक्कर से दूर जा सकते हो। ठीक है, जन्म मरम मरम के किस्सों से मुक्त हो सकते हो। ठीक है, ये महात्मा महात्मा बुद्ध की टीचिंग थी। वो भी वो सोल को नहीं मानते थे, ना ही वो गॉड, वो प्रैक्टिकली रिफॉर्मर थे, ना ही वो आत्मा को, जो जैनिज्म थे वो तो आत्मा को मानते थे। वो बोलते कोई भी चीज़ है, पत्थर है, इंसान है, पत्ता है, हर एक चीज़ में क्या है? आत्मा है। लेकिन ये आत्मा को भी नहीं मानते थे और गॉड को भी नहीं मानते थे, लेकिन वो गॉड को नहीं मानते थे, ये भी दोनों को नहीं मानते थे। वो बोलते थे प्रैक्टि, ये बोलते थे प्रैक्टिकली लाइफ, ये भी बोलते थे कर्म, जैसे कर्म करोगे वैसे ही काम। कर्म क्या होते हैं? एक्शन। और जो कर्म होता है वो इंसान जन्म से नहीं सीख के आता, वो ऐसा ऐसा सीखता है, जिसको अहिंसा बोलते हैं। और ये वर्ण सिस्टम के, ये एक क्षत्रिय थे, मतलब राजपूत थे, लेकिन ये वर्ण सिस्टम को नहीं मानते थे। बोलते थे हर एक इंसान बराबर है, अपने कर्म से इंसान की पहचान होती है। ये तो सही बात है, जैसा कर्म करोगे वैसी आपकी आइडेंटिटी होगी। ये नहीं कि राजपूत फैमिली में, ब्राह्मण फैमिली में, ऐसी फैमिली में आपने जन्म लिया तो आपको वैसे, आपकी पावर की, आपकी पोजीशन की वजह से, नॉट अ ब्यूटी की वजह से, नॉट अ कास्ट की वजह से आपको आइडेंटिफाई करेंगे। ठीक है, कितने अच्छे अच्छे लेक्चर दिए, पढ़ा करो इनको, बुद्धिज्म की ऐसे भी बुक मिले तो पढ़ना, बहुत कुछ सिखा देगी। कुछ बुक लिखी हुई हैं, त्रिपिटका, कौन सी लैंग्वेज? पाली। जैनिज्म कौन सी थी? प्राकृतिक। सूत पिटाका, विनय पटाका, अभिधम्मा पटाका, पटाका नहीं पीटाका, ठीक है, पटाका बोलते हैं। और इनकी जो काउंसिल, चार काउंसिल हुई थी बुद्धिज़्म की, चार काउंसिल हुई थी, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। एक तो हमारे जम्मू कश्मीर, कश्मीर कुंडलगामा, ठीक है, कुंडलवन में हुई थी, ठीक है, कुशाना ने प्रेजाइड किया था इसको, वसुमित्र संघ। फर्स्ट इसकी हुई थी, फर्स्ट मीटिंग कहाँ हुई थी, फर्स्ट काउंसिल कहाँ हुई थी? राजगृह बिहारा में। किसने प्रेजाइड किया था इसको? अजात शत्रु, हर्यंका डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं। सेकंड हुई थी वैशाली बिहार में।
इसको काला अशोका, ये शिशुनाग डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं, ठीक। और थर्ड जो हुई थी वो कहाँ पे हुई थी? वो हुई थी पाटलिपुत्र। यहाँ पे जैनिज्म की फर्स्ट हुई थी। पाटलिपुत्र कहाँ है? पटना में है। और इसको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। किसने प्रेजाइड किया था? अशोका ने, ठीक है, Ashoka, the great Ashoka. Fourth council हुई थी कुंडलवन में, कुंडलावन ये कश्मीर में है। बहुत ही, ये तो बहुत बार क्वेश्चन पूछा और ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कश्मीर में, ठीक है। इसको प्रेजाइड किया था कनिष्का। और यहाँ पे जो बुद्धिज़्म है वो दो में डिवाइड हुए थे, किसमें? हीनयाना, महायाना। एक तो मानते थे मेडिटेशन को और एक मानते थे मूर्ति पूजा को, ठीक। फोर्थ कहाँ हुई थी? फोर्थ हुई थी हमारी कश्मीर में। First Rajgriha, second Vaishali, third Pataliputra Bihar, fourth Kundalvan Kashmir, ठीक है। जो पाटलिपुत्र थी वो अशोका ने, जो कुंडल कुंडलवन कश्मीर में हुई वो कनिष्का ने। और यहाँ पे बुद्धिज़्म को दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा। फर्स्ट ह्यूमन स्टैचू बुद्धिज़्म के टाइम में पहला ऐसा बुद्धिज़्म है जो फर्स्ट ह्यूमन स्टैचू को पूजा गया दुनिया में। और इसके कुछ पिलर हैं जहाँ पे लाइफ ऑफ बुद्धा के बारे में हमें पता चलता है। एक गया में, आप अगर गया होगा आपने देखा होगा, सांची में, बहारपुर में, ठीक है, सांची में, बहारपुर में। और जो गया है बारवर हिल, ठीक है, बारवर हिल गया में, वहाँ पे भी इसका आर्किटेक्चर बनाया हुआ है, ठीक है। मौर्य डायनेस्टी को हरा के कौन सी डायनेस्टी आई थी? आपको पता है, नंदा डायनेस्टी, ठीक है, नंदा डायनेस्टी मौर्य डायनेस्टी को हटा के। वैदिक पीरियड में आठ टाइप की मैरिज थी, लेकिन उसके अकॉर्डिंग लव मैरिज को क्या बोलते हैं? ठीक है, ब्रह्मा, गंधर्वा, देव्य, अर्षा। गंधर्वा, गंधर्वा को लव मैरिज बोलते हैं। आजकल बड़ी ट्रेंडिंग में है तो आपको पता भी होना चाहिए हमारे वेद में इसको क्या बोलते हैं, गंधर्वा विवाह, ठीक है। ब्रह्मा विवाह वो होता है जो सेम वर्ण में किया जाता है। गंधर्वा लव मैरिज, लव मैरिज होती है। और उसके बाद दिव्य विवाह फादर अपनी चाइल्ड को डोनेट कर देता है। और अर्षा विवाह, जैसे दिव्य विवाह वो होता है जब अपना फादर अपनी बेटी को डोनेट कर देता है, दक्षिणा दे देता है। अरसा विवाह वो होता है जब token bride price of a cow दी जाती है, बुल दिए जाते हैं। प्रजापति, प्रजापति वो विवाह होता है हाँ, जो विदाउट डॉवरी, विदाउट दहेज के होता है। असुरा विवाह जो शादी के लिए, पैसों के लिए खरीदा जाता है। राक्षसा तो एडिक्शन, ठीक है। लॉर्ड महावीरा का क्या नाम था?
लॉर्ड महावीरा का नाम था वर्धमान महावीर। ठीक है, जब उसको नॉलेज एक्वायर किया उन्होंने, परफेक्ट नॉलेज जिसको हम कबीला बोलते हैं, <clears throat> फिर उसका महावीर नाम पड़ा। पहले क्या बोलते थे उसको हम? वर्धमान। पल्लवा की कैपिटल कहाँ है? मसूरी, मद्रास, कनौज। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है हमारा कनौज, वेरी इंपॉर्टेंट। सॉरी, इसकी कैपिटल है कांचीपुरा। ठीक है, ये साउथ इंडिया में, जो साउथ इंडिया में जिन्होंने रूल किया था वो पल्लवास थे। ठीक है, कब किया था? फोर्टीन सेंचुरी में, और इन्होंने great city temples south east में बनाए हुए हैं। ठीक है, पल्लवा ने। Simha Vishnu is the founder of a Pallava. ठीक है, फाउंडर ऑफ ए पल्लवा। और जो महेंद्र वर्मन है वो ग्रेटेस्ट रूलर है किसके? पल्लवा के। बहुत बार पूछा हुआ है कि महेंद्र वर्मन कौन से ग्रेटेस्ट रूलर किसके हैं, तो ये पल्लवास के हैं। और जो नरसिम्हा वर्मन हैं उन्होंने शोर टेम्पल, कांची कैलाशनाथ टेम्पल बनाया हुआ है महाबलीपुरम में। ठीक है, महाबलीपुरम ने। किसने? नरसिम्हा वर्मन सेकंड ने। जो वर्मन वर्मन आएंगे ना वो पल, जो ह्युआन सांग थे चाइनीज ट्रैवलर, कश्मीर में भी आए थे कुषाण डायनेस्टी के टाइम पे, तो ये कांचीपुरम में इन्होंने विजिट किया हुआ है जो कैपिटल है पल्लवा की, और किसके टाइम पीरियड में? नरसिम्हा वर्मा फर्स्ट के टाइम में। ठीक है, नरसिम्हा वर्मा फर्स्ट के टाइम में। विजयनगर एम्पायर की कैपिटल है हम्पी में, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वादिया डायनेस्टी मसूरी में, पशुपति डायनेस्टी की कनौज में। ठीक है, हुआन सांग कब आए थे इंडिया में? हर्षवर्धना के टाइम में। किसके टाइम में? हर्षवर्धना के टाइम में आए थे। बहुत बार विजिट किया उन्होंने कश्मीर में। कौन से फॉरेन ट्रैवलर कौन कौन से टाइम पीरियड में, जैसे डेमोकस, बिंदुसरा। बिंदुसरा कौन है? अशोका के पापा। और उसके बाद मगस्थनी, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, जिन्होंने हाथी दी थे, आ, फिर उनकी लड़की से शादी की थी। चंद्रगुप्त मौर्य, फाहिन चंद्रगुप्त सेकंड। ठीक है, Ibn Battuta, Ibn Battuta, Mohammad bin Tughlaq, ये आ गया मेडिवल का। Style of painting belong to Maharashtra. कौन से स्टाइल ऑफ पेंटिंग जो महाराष्ट्र से? महाराष्ट्र कहाँ पड़ता है? महाराष्ट्र पड़ता है हमारा गुजरात से नीचे। ठीक है, ये यहाँ पे पड़ता है महाराष्ट्र, इसकी कैपिटल है मुंबई में। ठीक, और कौन सी पेंटिंग? मिनीनेचर, मधुबनी पेंटिंग, ये तो बिहार की है। कलम या वारली, तो वारली। ठीक है, इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन फोर वारली। जो वारली पेंटिंग है वो एक ट्राइबल आर्ट से, ठीक है, ट्राइबल आर्ट से रिलेटेड है। लोकल लोग वहाँ पे प्रैक्टिस करते हैं इसको, ठीक है, फेस्टिवल टाइम में, फेस्टिवल सीजन में, वेडिंग्स में, ठीक है, ये वाली पेंटिंग, ठीक है, ये Warli painting Maharashtra. Miniature painting जो है ऐसे छोटी छोटी कढ़ाई होती है, ऐसे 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 फूल पत्ते शत्ते बने हुए होते हैं। ये राजस्थान से, मधुबनी बिहार से, कलाम आंध्र प्रदेश से, कलाम ऐसे भी आंध्र।
कालीघाट पेंटिंग वेस्ट बंगाल से, पहाड़ पहाड़ी राजस्थान से, पट्टा चित्र उड़ीसा से। ये कुछ एंशियंट के इम्पोर्टेंट MCQ थे। प्लीज़ गाइस आपको अच्छा लगे तो like and share. Thank you.